दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन में Google Chrome का यूज करते हैं तो इसकी 11 सेटिंग आज मैं आपको बताने वाला हूं जिसे आपको आना ही चाहिए। अगर ये 11 सेटिंग आपको नहीं पता है तो फिर आपका Google Chrome चलाना एकदम बेकार है। तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा दोस्तों। वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ ग्यारह सेटिंग जिसमें कि आपको बहुत सारा फायदा होने वाला है। Google Chrome की कुछ ट्रिक आप सीख सकते हो, साथ ही साथ आपको खतरा नहीं होगा, इससे आपकी सेफ्टी भी बनी रह सकती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले ट्रिक जो है वो ये कि आप Google Chrome को, क्या आपको पता है कि इसमें मतलब ये काम करता है एक कैलकुलेटर की तरह। आज आप इसमें कोई भी नंबर डायल करो, जैसे कि देख लो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ फोर प्लस फाइव, ये ऑटोमेटिक उसका आंसर दे रहा है। ठीक है, आप इसमें बड़ा नंबर भी डालकर देख लो, फोर प्लस फिफ्टी फाइव, यहाँ पे फिफ्टी नाइन हो गया। अगर मैं इसे कर देता हूँ डिवाइडेड बाई थ्री तो इसका भी आंसर आपको यहाँ से मिल जा रहा है। फिर मैं इसमें कर देता हूँ आपको मल्टीप्लाई में करता हूँ तो इंटू ट्वेल्व, तो यहाँ से आप देख सकते हो कि कितना भी नंबर आप डाल के देखो ये ऑटोमेटिक एक कैलकुलेटर की तरह काम करता है। आपको कैलकुलेटर का यूज बिल्कुल ही नहीं करना है। नंबर टू की सेटिंग के लिए आपको चले जाना है थ्री डॉट में, और थ्री डॉट में जाने के बाद आपको चले जाना है सेटिंग में। यहाँ पे आपको मिलता है सर्च इंजन, सर्च इंजन पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों देख लो, पहला आता है गूगल, जो कि हम सभी यूज करते हैं गूगल को ही नॉर्मली। बाकी का यहाँ पे आप चार देख रहे हो और भी इसके सर्च इंजन है। ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, देखो कुछ साइट ऐसे होते हैं जो कि इंडिया में बैन है, लेकिन फिर भी अगर आप वो देखना चाहते हैं तो आपको इसमें चले जाना होगा। याहू आप सर्च इंजन जो है हमारा गूगल है, गूगल पे तो हमारा इंडिया में बैन है, लेकिन आप कुछ और सर्च कर सकते। जस्ट लाइक मैं कर लेता हूँ डक डक गो, मैं इस पर कर लेता हूँ और इसे बैक कर लेता हूँ। अब दोस्तों एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे मैप सर्च कर लिया है। अब इसमें देखो आप लोकेशन को इधर का उधर कर सकते हो, आपको यहाँ पे फ्रंट पे ही मिल जाते हैं। यहाँ पे लोकेशन देख सकते हो, नॉन डिफ़ॉल्ट हमारा इंडिया सेट है। आप इसमें क्या करो कि यहाँ से अपना लोकेशन चेंज करके और जो भी साइट आप चलाना चाहते हो आप चला सकते हो। उसके बाद आपको मिलता है सेकेंड ऑप्शन सेफ सर्च का, ये ऑफ है। अगर आप चाहते हो स्ट्रिक्ट या मॉडरेट करना तो आप सेफ सर्च भी कर सकते हो। तो इस ट्रिक से आप यही कर सकते हो कि आपकी कोई भी साइट जो बैन है इंडिया में वो आप चला सकते हो यहाँ से करके। तो मैं फ़िलहाल गूगल पे ही कर लेता हूँ। थर्ड नंबर की जो सेटिंग है दोस्तों वो मिल जाता है यहीं सर्च इंजन के नीचे आपको मिलेगा पेमेंट मेथड का, आप इस पर क्लिक कर लो। यहाँ पे देखो आपको ऑप्शन मिलते हैं save and fill payment method, तो यहाँ पे आपको इसको ऑफ करके रखना है। इससे दोस्तों क्या होगा कि कोई भी वेबसाइट आप ओपन कर देते हो जो कि आपको तो पता नहीं होता है कि वो साइट जो है वो रियल है या फेक है, तो वहाँ पे आपका पेमेंट मेथड जो है आपके फ़ोन में वो ऑटोमेटिक चला जाएगा और आपका पैसा जाने का भी खतरा वहाँ पे होता है। तो आपको इसको ऑफ करके रखना है। फोर्थ नंबर की सेटिंग के लिए आपको यहीं नीचे में मिल जाएगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसमें दोस्तों आपको सेकेंड नंबर पर ऑप्शन मिल जाता है सेफ ब्राउजिंग, आप इस पर क्लिक कर लो। अब यहाँ पे देखो नॉन प्रोटेक्शन अगर आपका लगा हुआ होता है तो आपको क्या करना है, इन दोनों में से कोई सेलेक्ट करना है। इसको आप पढ़ के समझ लो ये क्या कह रहा है। इनहेंस प्रोटेक्शन यानी कि हाईएस्ट प्रोटेक्शन आपको यहाँ पे मिलेगी और स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन इसमें आपको मतलब कि लिमिटेड रहेगी। तो हमें क्या करना है कि इन्हेंस प्रोटेक्शन पे क्लिक कर देना है, उसके बाद बैक चले जाना है। फाइव नंबर में आपको करना है, देखो यहाँ पे आ रहा है ऑलवेज यूज सिक्योर कनेक्शन, यानी कि इसमें कह रहा है एच टी टी पी एस। दोस्तों क्या होता है ना कि बहुत सारे फेक वेबसाइट होते हैं जिसे गूगल अप्रूव नहीं करता है, तो वो होता है एच टी टी पी, और एच टी टी पी एस जिसमें लगा होता है लास्ट में एस जिसमें है वो होता है आपको गूगल से वेरीफाइड। तो हमें इसे ऑन करके रखना है। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि एच टी टी पी एस जिसमें नहीं होगा वो साइट हमारी नहीं खुलेगी। तो ऐसे अगर फालतू में कोई भी वेबसाइट खुल जाएगी ना तो हमारा डाटा का खतरा होता है। सिक्स नंबर की सेटिंग के लिए यहाँ पे इसके जस्ट नीचे में आप देख सकते हो एक्सेस पेमेंट मेथड। यहाँ पे कह रहा है कि allow site to check if you have payment method saved, यानी कि हर साइट को ये अलाउ करता है कि आपका पेमेंट मेथड जो है वो चेक कर सके। तो इसे हमें सिंपली ऑफ करके रखना है, क्योंकि बिना हमारी परमिशन के कोई हमारा पेमेंट मेथड चेक कर ले तो वो गलत है, हमारी सारी बैंक डिटेल वगैरह चली जाएगी अगले के पास। सेवन नंबर की सेटिंग आपको मिल जाती है यहाँ पे प्रीलोड पेजेस। इसमें नॉन डिफ़ॉल्ट आपका कुछ भी सेट हो सकता है। मेरा यहाँ मेरा यहाँ पे है नो प्रीलोडिंग। तो इसमें हमें क्या करना होगा कि आपको इसमें चेक कर लेना कि आप कैसा चाहते हो। यहाँ पे होता है, यहाँ पे सेकेंड नंबर पे हमें मिलता है स्टैंडर्ड प्रीलोडिंग, हमें इस पर क्लिक करके रखना है। ये कह रहा है Google server when linked from a Google site, यानी गूगल साइट से जो अप्रूव है वही प्रीलोड होगा। यानी कि होता है ना कि कई बार आपको यहाँ पे रीलोड का ऑप्शन आता है, उसके बाद फिर से यहाँ पे लोड होता है और ऑटोमेटिक वो वेबसाइट खुल जाती है। तो उसके लिए हमें स्टैंडर्ड प्रीलोडिंग करना है। नो, नो प्रीलोडिंग को हम नहीं रहने देंगे और इसे भी नहीं। नंबर एट की जो सेटिंग है वो है यहाँ पे यूज सिक्योर डीएनएस। आपको इसमें क्या करना है कि इसे ऑन करके रखना है। यहाँ पे जो भी सिक्योर डीएनएस होगी, डीएनएस सर्वर होता है, जो भी सिक्योर होगी वही यूज होगा, अदरवाइज वो नहीं चलेगा आपका। तो यहाँ पे हमें इसे हमेशा ऑन करके रखना है ताकि हमारा क्रोम ब्राउजर अच्छे से चले और साथ ही साथ हमारा डाटा का खतरा बिल्कुल ही ना हो। नंबर नाइन की जो सेटिंग है वो है यहाँ पे डू नॉट ट्रैक. इसे क्या करना है कि मान के चलो अगर आपका ऑफ होता है तो आप इसे ऑन कर दो। गूगल क्या होता है ना कि कई बार आप जब यूज करते हो तो क्या होता है कि बैकग्राउंड से आपका डाटा वो ट्रैक करते रहता है कि आपकी मतलब आप क्या कर रहे हो अपने फ़ोन में, क्या नहीं कर रहे हो, तो ये ट्रैक होता है। तो हम इसे अगर ऑन कर देंगे तो गूगल हमें ट्रैक नहीं करेगा। तो ये हमें ऑन करके रखना है, ये दोस्तों आप ध्यान से करके रखना। नंबर टेन की जो सेटिंग है वो दोस्तों आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी की जस्ट नीचे मिल जाएगा सेफ्टी चेक। आपको इस पर क्लिक कर लेना है और चेक कर लेना है कि आपकी यहाँ पे सारा टिक है या नहीं है। यहाँ से अगर नहीं होता है तो आप फिर से चेक नाउ पे क्लिक कर लो और चेक कर लो। तो पासवर्ड में ऐसा आ रहा है, खैर इससे कोई दिक्कत नहीं है। अपडेट जो है वो ओके है और सेफ ब्राउजिंग ओके है। यहाँ पे देखो अभी मैंने इनहेंस प्रोटेक्शन ऑन करवाया था जिसकी वजह से ये टिक हो रहा है, अदरवाइज यहाँ पे एरर आता। नंबर इलेवन की जो सेटिंग है दोस्तों वो आता है आपका थीम। थीम में अगर आप चाहते हो कि ये आंखों पे ज़्यादा लोड पड़ता है इससे, तो आप इसे चाहो तो डार्क मोड में कर सकते हो या फिर सिस्टम डिफ़ॉल्ट भी आप कर सकते हो। तो ये थी दोस्तों Google Chrome की कुछ सेटिंग जो कि मैंने आपको बताना जरूरी समझा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं दोस्तों बहुत ही जल्द एक और नए धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।